Truth table, logic gates, logic circuits, इतने सारे लॉज, इतने Properties.
सब समझ में आ जाएगा। पूरी की पूरी एक घंटे की एनिमेटेड वीडियो तुम्हारे लिए बना के रखी हुई है। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि जब तुम वीडियो देखो तो नोट ज़रूर बनाना साथ में, और हर एक टॉपिक तुम्हें यहाँ पर क्रिस्टल क्लियर हो जाने वाला है। और
तो सबसे पहले हमें यहाँ पर कुछ Basic Terms पढ़ने हैं। उनमें से सबसे पहला आता है बाइनरी वैल्यूड क्वांटिटीज़ यानी ट्रू और फॉल्स। फिर आता है लॉजिक स्टेटमेंट्स या फिर ट्रुथ फंक्शंस। ये क्या होते हैं? ये ऐसे सेंटेंसेस होते हैं जिन्हें हम ट्रू या फिर फॉल्स में डिटरमाइन कर सकते हैं। फिर आता है बाइनरी डिसीजंस। ये भी सिमिलर है। इसमें क्या होता है, ये इस टाइप के डिसीजंस होते हैं जिनका रिजल्ट जो कि है या तो येस यानी कि ट्रू या फिर नो यानी कि फॉल्स, इनमें आता है। इन्हें हम कहते हैं बाइनरी डिसीजन। और ये जो ट्रू और फॉल्स है इन्हें हम ट्रुथ वैल्यूज़ भी कहते हैं। इन्हें हम बाइनरी वैल्यूड क्वांटिटीज़ भी कहते हैं और ट्रुथ वैल्यूज़ भी कहते हैं। अब हमारे पास आते हैं कुछ लॉजिकल ऑपरेटर्स। तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि मैथ्स में हम कुछ ऑपरेटर्स का यूज़ करते हैं दो नंबर्स के बीच में, जैसे कि प्लस, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवीजन, ये सारे ऑपरेटर्स का हम यूज़ करते हैं। ये सारे जो हैं वो एल्जेब्रिक ऑपरेटर्स हैं जिन्हें हम नंबर्स में यूज़ करते हैं या फिर एल्जेब्रिक वेरिएबल्स में यूज़ करते हैं। सिमिलरली लॉजिकल ऑपरेटर्स क्या होते हैं, ये ट्रुथ फंक्शंस के लिए हम यूज़ करते हैं और इनमें आता है AND, और, NOT, ये सारे के सारे लॉजिकल ऑपरेटर्स हैं। इनके अलावा भी और हैं, इनके अलावा भी और चार हैं जिनके बारे में तुम्हें पढ़ना है, तो वो हम आगे बढ़ने वाले हैं। यहाँ पर मैं एक और बोरिंग सी बात तुम्हें बता देता हूँ कि वन जो है वो रिप्रेजेंट करता है ट्रू को, ज़ीरो जो है वो रिप्रेजेंट करता है फॉल्स को। अब यहाँ पर मैं तुम्हें एक नई चीज़ बताने जा रहा हूँ। यहाँ पर हमारे पास दो स्टेटमेंट्स हैं। पहला, क्रिकेट खेलना है और इसे मैं एक्स से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। दूसरा, बैट बॉल अवेलेबल है, इसे मैं वाई से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ठीक है, तो हमारे पास कुछ केसेस आ जाते हैं कि कभी मुझे क्रिकेट खेलने का मन होगा तो उसकी उस टाइम मैं ट्रू लिखूंगा और उसी वक्त मेरे पास बैट बॉल अवेलेबल होगा तो इसमें भी ट्रू लिखूंगा। फिर कभी मेरा ना ही मन होगा और ना ही मेरे पास बैट बॉल अवेलेबल होगा तो उसमें मैं दोनों के लिए फॉल्स लिखूंगा। फिर कभी मेरे को क्रिकेट खेलने का मन होगा तो उसके लिए ट्रू लिखूंगा और मेरे पास बैट बॉल अवेलेबल उस वक्त नहीं होगा तो उसके लिए मैं फॉल्स लिखूंगा। इसमें एक और केस क्या हो सकता है कि कभी-कभी मेरा मन नहीं भी हो सकता है और मेरे पास बैट बॉल अवेलेबल हो सकता है। ठीक है, तो इसके अलावा और कोई केस तो नहीं बन रहा है हमारे पास। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि टोटल चार केसेस बन रही है, इनके अलावा तो कोई और केस नहीं होगा। पहला कि मुझे क्रिकेट खेलने का मन भी है और मेरे पास बैट और बॉल भी है। दूसरा, मेरे को क्रिकेट नहीं खेलना और मेरे पास ना ही बैट बॉल है। तीसरा, मेरे को क्रिकेट खेलना है लेकिन मेरे पास बैट और बॉल अवेलेबल नहीं है। चौथा कि मेरे को क्रिकेट नहीं खेलना है भले ही मेरे पास बैट और बॉल अवेलेबल है। ठीक है, तो ये सारे केसेस हैं। और अब यहाँ पर इसका आउटकम क्या आ पाएगा, मतलब मैं क्रिकेट कब खेल पाऊंगा? जब दोनों चीज़ें ट्रू होंगी तब। मतलब मुझे क्रिकेट खेलना भी होगा और मेरे पास बैट और बॉल अवेलेबल होगा तब भी, तभी मैं खेल पाऊंगा। तो यहाँ पर ये दोनों चीज़ें मिलकर ट्रू हो गई, मतलब मैं यहाँ पर क्रिकेट खेल पाऊंगा।
और मान लेते हैं दोनों में से एक भी चीज़ें अगर नहीं होंगी, जैसे कि या तो मेरे को क्रिकेट खेलना नहीं होगा या फिर मेरे को क्रिकेट खेलना होगा और मेरे पास बैट और बॉल अवेलेबल नहीं होगा, तो इन चीज़ों में मैं क्रिकेट नहीं खेल सकता, इसलिए इन सभी में मैं फॉल्स लिख दूंगा। तो इससे हम अब ये समझ सकते हैं कि एक Truth Table क्या होती है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस चीज़ का एक Truth Table तुम्हें बनाकर दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर स्टेटमेंट्स को मैंने जिस वेरिएबल से रिप्रेजेंट किया था, जैसे कि क्रिकेट खेलना है उसे मैंने एक्स से रिप्रेजेंट किया था, तो मैं यहाँ पर फर्स्ट कॉलम में एक्स ले लेता हूँ, फिर सेकंड कॉलम में मैं वाई ले लेता हूँ, क्योंकि इसमें क्या था कि बैट और बॉल अवेलेबल है या नहीं, ठीक है। फिर मैं आर ले लेता हूँ, आर में जो है वो रिजल्ट है कि मैं क्रिकेट खेल पाऊंगा या नहीं, ठीक है। और अब मैं यहाँ पर ट्रू और फॉल्स की जगह वन और ज़ीरो का यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर जो पहला केस था उसके लिए दोनों ही ट्रू हैं, तो दोनों में मैं वन रखूँगा, तो वन वन इसका रिजल्ट यहाँ पर वन आ जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो इसका रिजल्ट ज़ीरो आ जाएगा, वन ज़ीरो इसका रिजल्ट यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर एक चीज़ भी अवेलेबल नहीं होगी तो मैं क्रिकेट नहीं खेल पाऊंगा, तो यहाँ पर भी इसका आंसर ज़ीरो आ जाएगा। और उसके बाद फिर क्या है, ज़ीरो वन, इसमें भी ज़ीरो आ जाएगा। तो ये एक सिंपल सा Truth Table है, ये मुझे ये बता रही है कि मैं क्रिकेट खेल पाऊंगा या नहीं, ठीक है। इसके बारे में हम और चीज़ें भी पढ़ने वाले हैं। तो हमारे पास अब दो चीज़ें हैं। पहला टॉटोलॉजी। टॉटोलॉजी क्या होती है? ये जो रिजल्ट वाला जो कॉलम है, इसमें हर बार अगर हमारे पास ट्रू निकल के आ रहा है, हमारे पास हर स्टेटमेंट जो है वो ट्रू में रिजल्ट आ रहा है उसका, तो उसे हम कहते हैं टॉटोलॉजी, ठीक है। और फैलेसी, अगर मेरे पास रिजल्ट में हर एक वैल्यू ज़ीरो में निकल के आ रही है, यानी फॉल्स में निकल के आ रही है, तो उसे हम कहते हैं फैलेसी, ठीक है। तो ये दो चीज़ें थी। अब हमारे पास कुछ बेसिक ऑपरेटर्स आते हैं, NOT, और और AND, ठीक है। तो ये तीनों जो है वो बेसिक ऑपरेटर्स हैं। ये क्या करती हैं, जैसा कि तुम जानते हो कि प्लस जो ऑपरेटर है ये दो दो नंबर्स का सम करता है, वैसे ही माइनस जो ऑपरेटर है सब्ट्रैक्शन का, वो दोनों का डिफरेंस निकालता है। तो इसी तरह से हमारे पास यहाँ पर भी कुछ ऑपरेटर्स हैं। तो यहाँ पर तुम जैसे देख सकते हो, मैंने क्रिकेट वाला जो एग्जाम्पल लिया था, यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैं ये चीज़ कर रहा हूँ कि अगर दोनों वैल्यूज़ ट्रू होंगी तभी मैं आंसर में ट्रू लिखूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ना जानते हुए भी कोई ऑपरेटर यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कौन सा ऑपरेटर यूज़ कर रहा हूँ, AND ऑपरेटर का यूज़ कर रहा हूँ। तुम्हें नहीं समझ आया होगा कि अभी मैं AND ऑपरेटर यहाँ पर क्यों बोल रहा हूँ, बस समझते जाओ, मैं धीरे धीरे करके मैं तुम्हें सारे ऑपरेटर्स के बारे में समझा दूंगा। तो सबसे पहले आते हैं NOT ऑपरेटर के बारे में। NOT ऑपरेटर क्या होता है, ये एक सिंगल वेरिएबल में ऑपरेट करता है, ठीक है। और इसका जो ऑपरेशन है इसे हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंटेशन या फिर इन्वर्जन भी हम इसे कभी कभी बोल देते हैं। और इसका जो सिंबल है वो बार होता है, ठीक है। वेरिएबल के ऊपर में हम एक बार लगा देते हैं, तो इसे हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंट ऑफ एक्स। जैसा कि मैं यहाँ पर ज़ीरो लिख देता हूँ और अगर ज़ीरो के ऊपर मैं बार लगा दूँ यानी कि ये निकल के आता है वन, यानी ये क्या करता है, बस किसी भी वेरिएबल की जो वैल्यू है उसे उल्टा कर देता है। अगर वो ज़ीरो होगा तो उसे वन कर देता है, वन होगा तो उसे ज़ीरो कर देता है। तो ये zero bar equals to one हो जाता है। Similarly one bar is equals to zero हो जाता है। यहाँ पर मैं इसका Truth Table तुम्हें दिखा देता हूँ, क्योंकि ये एक सिंगल वेरिएबल में ऑपरेट करता है तो मैं यहाँ पर एक सिंगल वेरिएबल लूँगा और यहाँ पर उसका बार लिख दूंगा, यानी कि यही रिजल्ट हो गया हमारा। तो अगर मैं यहाँ पर सिंगल वेरिएबल लूँ तो इसमें मैं दो वैल्यूज़ ले सकता हूँ, पहला ज़ीरो दूसरा वन, और इसका एक्स बार में क्या आ जाएगा, ज़ीरो का जो कॉम्प्लीमेंट है वो वन आ जाएगा, वन का जो कॉम्प्लीमेंट है वो ज़ीरो आ जाएगा। अब हमारे पास आता है और ऑपरेटर। ये जो और ऑपरेटर है इसे हम लॉजिकल एडिशन भी कहते हैं, और इसका जो सिंबल होता है वो सिंपल प्लस होता है। तुम जो एडिशन का यूज़ करते हो दो नंबर्स के बीच में उनका सम करने के लिए, वही वही ये जो एडिशन का सिंबल है उसे ही हम यूज़ करते हैं और ऑपरेटर के अंदर, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं तुम्हें कुछ चीज़ें बता देता हूँ कि ज़ीरो प्लस ज़ीरो इसे हम ज़ीरो लिखेंगे, ज़ीरो प्लस वन इसे हम वन लिखेंगे, वन प्लस ज़ीरो इसे हम वन लिखेंगे और वन प्लस वन इसे भी हम वन लिखेंगे। यहाँ पर तुम इसे उस चीज़ के साथ कंफ्यूज मत करना जो कि पिछले चैप्टर में तुमने पढ़ा था बाइनरी एडिशन। उसमें क्या था कि वन और वन प्लस वन हम वहाँ पर लिखने लगे थे, वन विद कैरी वन ऐसा हम लिखने लगे थे। तो ये चीज़ें तुम्हें इससे कंफ्यूज नहीं करनी है। यहाँ पर ये हम और ऑपरेटर के बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो हर एक चीज़ें ऐड हो रही है वन और वन को छोड़कर। तो जीरो प्लस जीरो यहाँ पर जीरो है, जीरो प्लस वन यहाँ वन है, वन प्लस जीरो यहाँ वन है, वन प्लस वन भी यहाँ वन है। तो यहाँ पर हम एक Truth Table इसका बना लेते हैं। यहाँ पर मैं एक्स रखता हूँ, फिर वाई रखता हूँ और उसके बाद एक्स प्लस वाई रख लेता हूँ। यहाँ पर हमारे पास तीन कॉलम्स आ गए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर ये एक ऐसा ऑपरेटर है जो मुझे ये बताता है कि मेरे पास दो स्टेटमेंट्स हैं, तो उनमें मैं क्या कर रहा हूँ कि अगर मेरा एक स्टेटमेंट में ट्रू नहीं है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, यानी दूसरे स्टेटमेंट के पास ट्रुथ वैल्यू है वन, तो भी मेरा ये जो रिजल्ट है वो वन आ जाएगा। मतलब दोनों में से किसी एक के पास वन होना चाहिए मिनिमम। अगर दोनों में है तब तो होगा ही होगा रिजल्ट वन, लेकिन उनमें से बस एक में वन होना चाहिए तब भी मेरा जो रिजल्ट है वो वन बन के आ जाएगा। सबसे पहले हम एक्स में डालते हैं जीरो, वाई में जीरो, तो हमारे पास एक्स प्लस वाई बन के आता है जीरो। फिर फिर हम यहाँ पर एक्स में जीरो डालेंगे, फिर वाई में वन डालेंगे, तब हमारे पास एक्स प्लस वाई वन बन के आ जाएगा। फिर हम x में वन डालेंगे, y में ज़ीरो डालेंगे, तब हमारे पास x प्लस वाई वन बन के आ जाएगा। फिर हमारे पास वन आ जाएगा x में, फिर y में वन, तो वन प्लस वन ये भी हमारा x प्लस वाई वन बन के आ जाएगा। अब हमारे पास एक और बेसिक ऑपरेटर बचता है जो कि है AND ऑपरेटर। इसे हम लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन भी बोलते हैं और इसका जो सिंबल होता है वो डॉट होता है। तो जैसा कि अलजेब्रिक मल्टीप्लिकेशन होती है कि इसमें हम क्या करते हैं, मल्टीप्लिकेशन की जगह डॉट का यूज़ करते हैं।
दो वेरिएबल्स के बीच में, जैसे x डॉट वाई हो गया। सिमिलरली हम यहाँ पर भी इसका यूज़ कर सकते हैं AND ऑपरेटर में। इसमें क्या होता है कि हम यहाँ पर डॉट का यूज़ कर भी सकते हैं और एल्जेब्रिक मल्टीप्लिकेशन की ही तरह हम यहाँ पर डॉट को नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं, यानी कि x इंटू वाई को हम यहाँ पर x डॉट वाई भी लिख सकते हैं या फिर x y भी लिख सकते हैं, यानी कि हम डॉट को नेग्लेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर तुम देख सकते हो इसमें क्या क्या केसेस हैं। यहाँ पर ज़ीरो इंटू ज़ीरो ये हमारा बन के आ जाता है ज़ीरो, ज़ीरो इंटू वन है ये हमारा ज़ीरो बन के आ जाता है। फिर से हमारे पास आता है वन इंटू ज़ीरो, ये भी हमारा ज़ीरो बन के आ जाता है। फिर हमारे पास वन इंटू वन है जो कि हमारा वन बन के आ जाता है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो सिंपल मल्टीप्लिकेशन है और कुछ भी नहीं। यहाँ पर हमारे पास वन सिर्फ उसी टाइम आ रहा है जब हमारे पास दोनों वैल्यूज़ में वन हो। इसका Truth Table हम बनाते हैं तो यहाँ पर हम दो वेरिएबल्स ले लेते हैं और एक रिजल्ट का कॉलम ले लेते हैं। तो पहली बार में हम क्या करते हैं, x में ज़ीरो जाएगा, y में ज़ीरो जाएगा, रिजल्ट हमारा ज़ीरो बन के आएगा। फिर ज़ीरो वन, फिर रिजल्ट ज़ीरो बन के आ जाएगा। फिर वन ज़ीरो, रिजल्ट ज़ीरो बन के जाएगा। फिर वन वन, रिजल्ट वन बन के जाएगा। अब यहाँ पर तुम देख रहे होगे कि मैं यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ ले रहा हूँ एक्स और वाई की, ठीक है। और यहाँ पर जैसे कि मैंने चार वैल्यूज़ ली हैं, ठीक है, चार बार चार केसेस हैं यहाँ पर। तो तुम्हें कैसे पता चलेगा कि सिर्फ इसकी चार ही केसेस हो रही है और केस यहाँ पर क्यों नहीं आ रहा है? तो तुम्हें ये कैसे पता चलेगा? तुम यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर तुम्हारे पास दो वेरिएबल है, ठीक है, एक्स और वाई, ठीक है। अगर तुम कभी भी फंस रहे हो, मान लो तुम्हारे पास तीन वेरिएबल्स हो, यहाँ पर तो मैंने सिर्फ तीन दो वेरिएबल्स लिए हैं, एक्स और वाई। मान लेते हैं कभी तुम्हारे पास चार वेरिएबल्स हो, पांच वेरिएबल्स हो, उस वक्त तुम क्या करोगे? उस वक्त तुम नंबर ऑफ केसेस बनाते जाओगे, कभी जीरो वन अलग अलग कॉम्बिनेशन ट्राई करते जाओगे सब में, ठीक है। लेकिन उसके बाद तुम्हारे पास एक ऐसा टाइम आएगा जिसके बाद तुम सोचोगे कि क्या इसके आगे भी कोई केस बन सकता है, तो नंबर ऑफ केसेस कितने बनते हैं, ठीक है। तो उसके लिए तुम क्या कर सकते हो, two to the power number of variables रख सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर दो वेरिएबल्स का यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा, टू टू दी पावर टू रखूंगा, ठीक है। इससे क्या हो जाएगा, मेरे पास फोर निकल के आएगा। ये हमें क्या बता रहा है, नंबर ऑफ केसेस। यहाँ पर तुम देख सकते हो चार केसेस है, ठीक है। सिमिलरली अगर मेरे पास तीन वेरिएबल्स हो तो उसमें मैं क्या करूंगा, टू टू दी पावर थ्री यानी एट निकल के आएगा, यानी उस टाइम हमारे पास एट केसेस होंगे टोटल। तो इस तरह से तुम ये कंफर्म कर सकते हो कि तुमने जितने केसेस लिखे हैं वो सही है या फिर उसके आगे भी कुछ केसेस तुम्हें लिखने हैं।
ठीक इसी तरह से अब लॉजिकल ऑपरेटर्स का यूज़ करके लॉजिकल वेरिएबल्स को कंबाइन किया जाता है और उससे हम एक बूलियन एक्सप्रेशन बनाते हैं। तो यहाँ पर तुम्हारे पास एक दिख रहा है कि एक यहाँ पर बूलियन एक्सप्रेशन है तुम्हारे पास x complement plus y dot z complement plus x, ठीक है। तो इसे हम कुछ इस तरह से भी लिख सकते हैं। यहाँ पर तुम देख सकते हो मैंने सिर्फ एक डॉट को नेग्लेक्ट किया हुआ है, ठीक। तो अब यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, इसका एक Truth Table बनाने वाला हूँ। तो Truth Table कैसे बनाते हैं एकदम बेसिक से तुम्हें अभी बताऊंगा मैं। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो कि कितने वेरिएबल्स हैं, एक्स, वाई और जेड, तीन वेरिएबल्स हैं। तो हम तीन वेरिएबल्स यहाँ पर तीन वेरिएबल्स के कॉलम बनाने वाले हैं। अब हम यहाँ पर वैल्यूज़ फिल करने वाले हैं, ठीक है। तो हम कैसे यहाँ पर वैल्यूज़ फिल करना शुरू करेंगे, सबसे पहले हम तीन ज़ीरो लेते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें एक ना एक तो वन लेना ही होगा, तो हम ज़ीरो ज़ीरो वन लेते हैं। और अब हम वन को सेकंड में शिफ्ट करेंगे तो ये ज़ीरो वन ज़ीरो हो जाएगा। फिर हम वन को फर्स्ट में शिफ्ट कर देंगे तो वन ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा। अब हम दो वन लेंगे, ठीक है, तो ज़ीरो वन वन हो जाएगा। अब अगर हम इसे लेफ्ट में शिफ्ट कर दें तो वन वन ज़ीरो हो जाएगा। और एक यहाँ पर एक और केस बन जाता है वन ज़ीरो वन, ठीक है, और दो वन का इतने केसेस हो गए। अब एक और केस आता है हमारे पास तीन वन का, तो वन वन वन, ये हो गया हमारे पास पूरा का पूरा टेबल इन वैल्यूज़ का, एक्स वाई और जेड का, ठीक है। तो तुम यहाँ पर इसमें चेक कर सकते हो, टू टू दी पावर अगर थ्री करें तो एट आता है। यहाँ पर तुम नंबर ऑफ केसेस तुम काउंट कर सकते हो, यहाँ पर ये एट है, ठीक है। तो अभी मैंने क्या किया, मैंने सिर्फ एक्स वाई और जेड इनका ही मैंने एक Truth Table बनाया है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, तो इस एक्सप्रेशन में तुम्हें और कौन सी चीज़ थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड लग रही है, वाई डॉट जेड कॉम्प्लीमेंट, ये चीज़ तुम्हें कॉम्प्लिकेटेड लग रही है, ठीक है। तो तुम क्या कर सकते हो कि इसका भी एक अलग से Truth Table बना सकते हो। तो अब मैं एक और Truth Table बनाने वाला हूँ, उसमें मैं क्या करूँगा, सिर्फ मल्टीप्लाई करूँगा। तो वाई की अलग वैल्यूज़ मैंने यहाँ पर लिख दी, फिर जेड की अलग वैल्यूज़ मैंने लिख दी, फिर यहाँ पर मैंने वाई डॉट जेड कॉम्प्लीमेंट की वैल्यूज़ लिखी है, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो जीरो इंटू जेड कॉम्प्लीमेंट यानी वन, तो जीरो इंटू वन यहाँ पर जीरो आ गया, फिर जीरो इंटू जीरो यानी जीरो आ गया, वन इंटू वन यहाँ पर वन आ जाएगा, फिर वन इंटू जीरो ये क्या आ जाएगा जीरो, तो फिर यहाँ पर जीरो लिख दिया। ये हुई मेरी मल्टीप्लिकेशन की Truth Table. अब मेरे को करना क्या था, मेरे को इस एक्सप्रेशन का Truth Table बनाना था, ना कि सिर्फ मल्टीप्लिकेशन का। तो मैं क्या करूंगा कि अभी इनको कंबाइन कर दूंगा। तो उसके लिए मैं एक और Truth Table बनाऊंगा। अब यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि मैं स्टेप्स में Truth Table बना रहा हूँ, लेकिन तुम्हें क्या करना है, तुम्हें एक ही साथ में एक ही Truth Table पूरा बना लेना है, ठीक है। यहाँ पर मैं तुम्हें पहली बार समझा रहा हूँ, इसलिए मैं स्टेप्स में तुम्हें बता रहा हूँ। तो अब मैं क्या करूँगा, मैंने यहाँ पर एक्स की सारी वैल्यूज़ लिख दी, वाई की लिख दी, जेड की, और अब क्या है वाई डॉट जेड कॉम्प्लीमेंट, इसका भी मैंने सारा कुछ लिख के रखा हुआ था, तो ये भी मैंने लिख दिया। अब मुझे क्या करना है, मुझे सिर्फ कंबाइन करना है, x complement plus y dot z complement plus x, ठीक है। मैं तुम्हें शुरू के दो करके बता देता हूँ, बाकी तुम खुद से कर सकते हो। तो एक्स कॉम्प्लीमेंट क्या हो गया यहाँ पर one, one plus y dot z complement. यहाँ पर अगर हम देखें पिछले टेबल में तो वाई डॉट जेड कॉम्प्लीमेंट में अगर सिर्फ जीरो और जीरो दोनों का इनपुट है तो फिर हमारे पास जीरो आ रहा है, तो यहाँ पर भी हम जीरो लिख देंगे। और अब मेरे को कंबाइन करना है तो एक्स कॉम्प्लीमेंट यानी क्या हुआ one plus y dot z complement यानी जीरो, तो one plus zero plus x यानी कि जीरो, तो इसका आंसर वन आ जाएगा। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर वन लिख दिया। ठीक उसी तरह से सेकंड वाले का एक्स कॉम्प्लीमेंट क्या हो गया यहाँ पर one, one plus y dot z complement. अब वाई डॉट जेड कॉम्प्लीमेंट हमें निकालना है, तो वाई का इनपुट तुम देख सकते हो जीरो है, जेड का कॉम्प्लीमेंट, जेड का जो इनपुट है वो वन है। तो इस केस में क्या आ रहा था, पिछला टेबल देखो, इसमें भी जीरो आ रहा है, ठीक है। तो एक्स कॉम्प्लीमेंट हमारा वन आया था प्लस यहाँ पर जीरो आ जाएगा प्लस एक्स यानी जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर इसका आंसर भी हमारे पास वन आ जाएगा। ठीक इसी तरह से तुम बाकियों का भी कर सकते हो। तो उसके बाद जो है हमारा टेबल जो है यहाँ पर इस तरह से बन के आएगा। यहाँ पर तुम देख सकते हो सारा, यहाँ पर सारे जो रिजल्ट्स हैं सबका आंसर यहाँ पर वन निकल के आ रहा है। तो अब तुम्हें यहाँ पर कमेंट्स में बताना है कि ये टॉटोलॉजी है या फिर फैलेसी है। यहाँ पर तुम ध्यान रखना, मैंने अलग अलग टेबल बनाया, लेकिन तुम्हें क्या करना है, एक ही में पूरा का पूरा टेबल बना लेना है। इससे तुम्हें ईजी भी पड़ेगा। और ये मैंने पहली बार मैं तुमसे तुम्हें समझा रहा था, इसलिए मैंने तुम्हें स्टेप्स में बताया। जब तुम ये बना लोगे तो उसके बाद तुम ये भी ट्राई कर सकते हो, ये तुम बनाओ और कमेंट्स में इसका आंसर तुम मुझे बता सकते हो, ठीक है। अब हमारे पास कोई एक कॉमन सेंस वाली चीज़ आती है, ये जो है एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चंस भी आते हैं। तो यहाँ पर क्या है, देखो चार चीज़ें हैं यहाँ पर। सबसे पहला ए प्लस ज़ीरो, तो ए एक वेरिएबल यहाँ पर दिया हुआ है, ए में क्या डाल सकते हैं हम, या तो जीरो डाल सकते हैं या तो वन डाल सकते हैं। अगर यहाँ पर मान के चलते हैं ए में वन रहा तो वन प्लस ज़ीरो क्या आएगा, वन आ जाएगा। और अगर ए में ज़ीरो रहा तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा। तो तुम यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर जो ए की जो वैल्यू रह रही है वही आंसर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ए प्लस ज़ीरो हमें लिखना हुआ तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, ए लिख देंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम इसे कर सकते हैं। Similarly a plus one, a में अगर ज़ीरो डालें तो ज़ीरो प्लस वन यानी वन आ जाएगा। ए में हम वन डालें तो वन प्लस वन ये भी वन निकल के आ जा रहा है, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है, वन निकल के आ रहा है, ये कॉन्स्टेंट है, चेंज नहीं हो रहा है आंसर, ठीक है। तो यहाँ पर हम वन लिखेंगे। सिमिलरली अब तुम दूसरे तीसरे एग्जाम्पल पे देखो, ए डॉट जीरो, ठीक है। तो ए में अगर हम जीरो डालेंगे तो आंसर जीरो आ जाएगा, ए में वन डालेंगे तो भी आंसर जीरो आ जाएगा, ये भी कांस्टेंट है, ये चेंज नहीं हो रहा है, तो आंसर हम जीरो लिख देंगे। फिर देखते हैं ए डॉट वन, ठीक है। तो ए में अगर जीरो डालें तो आंसर जीरो आ जाएगा, ए में वन डालें तो आंसर वन आ जाएगा। देख रहे हो यहाँ पर तुम ए पे डिपेंड कर रहा है कि आंसर क्या होगा, और ए जो चीज़ है वही आंसर आ रहा है, तो हम यहाँ पर आंसर ए लिख देंगे क्योंकि ये वेरिएबल है। अब प्रैक्टिस के लिए तुम इसका भी एक Truth Table बना सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करने वाले हैं लॉजिक गेट्स के बारे में। गेट्स क्या होती हैं, जैसे अभी तुम बूलियन एक्सप्रेशन पे काम कर रहे थे उस पर तुम ऑपरेटर्स का यूज़ कर रहे थे, ठीक है। तो उसी तरह से अगर तुम्हें डायग्राम में सर्किट बनाना हुआ तो उसमें हम गेट्स का यूज़ करेंगे, ठीक है। जैसे हम वहाँ पर ऑपरेटर्स का यूज़ कर रहे थे उसी तरह से यहाँ पर हम यहाँ पर गेट्स का यूज़ करेंगे, लॉजिक गेट्स का, सर्किट्स बनाने में, ठीक है। अब तुम यहाँ पर पूछ सकते हो कि सर्किट्स क्या होती है, तो मैं तुम्हें बता दूं कि जिस तरह से तुम एक एक्सप्रेशन देख रहे थे, ठीक है, तो उस एक्सप्रेशन को हम एक डायग्रामेटिकल फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दे तो उसे हम एक सर्किट कह सकते हैं। और ये जो Logic Circuit वाली चीज़ें हैं ये तुम्हें आगे भी काम आने वाली हैं। और अगर तुमने अभी भी साइंस लेकर रखा हुआ है तो क्लास ट्वेल्थ में तुम्हारे पास एक चैप्टर आएगा सेमीकंडक्टर्स, उसमें तुम्हें Logic Circuits का काम पड़ेगा, तो ये काफ़ी यूजफुल है, इस पर ध्यान दो। तो सबसे पहले हम कुछ बेसिक गेट्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। कौन कौन सी? पहला इन्वर्टर या फिर NOT gate, ठीक है, दोनों एक ही चीज़ें हैं।
दूसरा OR गेट, तीसरा AND गेट। ये सारे जो है वो बेसिक गेट्स है, ठीक है। अब बाकी के जो गेट्स हैं उनके बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं, लेकिन फिलहाल पहले हम इन तीन गेट्स पे ध्यान देंगे। सबसे पहला आता है नॉट गेट, ठीक है। ठीक ऑपरेटर्स की ही तरह ये भी है, ये गेट्स भी उसी की तरह हैं। तो नॉट गेट क्या है, सिर्फ एक इनपुट पे काम करता है, इसे बस एक वेरिएबल का इनपुट चाहिए, उस पे ये उसको ये इन्वर्ट करके दे देगा, ठीक है। तुम जानते हो जैसे ये इस, इसके पास जीरो आएगा तो ये वन करके देगा, अगर इसके पास वन आया तो ये ज़ीरो करके देगा। और इसके आउटपुट को हम कॉम्प्लीमेंट भी कहते हैं। इसका Truth Table हम बनाते हैं। यहाँ पर मैंने x लिखा और यहाँ पर x कॉम्प्लीमेंट, ज़ीरो जाएगा तो वन आएगा, वन जाएगा तो ज़ीरो आएगा। अब इसका जो सिंबल होता है लॉजिक गेट का वो इस तरह से रहता है। यहाँ पर तुम देख सकते हो एक ट्राइंगल बना हुआ है और सामने एक छोटा सा सर्कल है। यहाँ पर इनपुट मेरे पास x जा रहा है और x कॉम्प्लीमेंट बाहर निकल के आ रहा है। ये रहा सिंपल सा सिंबल। अब आता है OR गेट। इसमें क्या होता है, इसमें दो या दो से ज़्यादा इनपुट्स जा सकते हैं और एक सिंगल आउटपुट आता है, ठीक है। अभी तक में तुम जितने भी ऑपरेटर्स पढ़ोगे सब में सिर्फ नॉट गेट ऐसा है जहां पर हम सिंगल इनपुट देते हैं और सिंगल आउटपुट आता है। सिंगल आउटपुट जो है वो सब में आता है, लेकिन सिंगल इनपुट वाला जो है वो सिर्फ एक नॉट गेट है। और अभी हम पढ़ रहे हैं OR गेट के बारे में। तो बाकी सारे जितने भी गेट्स हैं नॉट गेट के अलावा उस सारे में तुम दो या दो से ज़्यादा इनपुट दे सकते हो। तो अभी हमारे पास है OR गेट। इसका Truth Table हम देख लेते हैं। यहाँ पर मेरे पास दो वेरिएबल्स हैं एक्स वाई, और यहाँ पर मेरे को इसका रिजल्ट लिखना है एक्स और वाई का, ठीक है। तो जब दोनों में ज़ीरो आएगा तो रिजल्ट भी ज़ीरो आएगा, ज़ीरो वन तो वन आएगा, वन ज़ीरो वन आएगा, वन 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 आएगा। अब इसका जो सिंबल है वो कुछ इस तरह से है, दिख रहा होगा तुम्हें, ये किसी रॉकेट की तरह है। यहाँ पर तुम देख सकते हो मैंने यहाँ पर दो इनपुट दे रहा हूँ ए और बी, और बाहर निकल के आ रहा है कोई रिजल्ट, उसका मैंने नाम रख दिया है एफ, ठीक है। सिमिलरली अगर हम तीन वेरिएबल्स का इनपुट दे तो यहाँ पर तुम देख सकते हो उसका एक डायग्राम है, उसका जो सिंबल है वो इस तरह से रहेगा, और फिर चार वेरिएबल्स का इस तरह से रहेगा, ठीक है। सिंपल है, ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पर। फिर AND गेट आता है। AND गेट भी वैसा ही है, दो या दो से ज़्यादा इनपुट चाहिए होते हैं इसको, और, और ये सिंगल आउटपुट निकाल के देता है। यहाँ पर मैंने Truth Table बनाकर रखा हुआ है, ज़ीरो ज़ीरो तो ज़ीरो आएगा, ज़ीरो वन ज़ीरो आएगा, वन ज़ीरो ज़ीरो आएगा, वन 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 आएगा। अब इसका सिंबल तुम देख सकते हो, सिंपल डी लिखा हुआ है, यहाँ पर दो इनपुट्स का है, यहाँ तीन इनपुट्स का और यहाँ चार इनपुट्स का, ठीक है। आउटपुट जो है वो हमारे पास एक ही आएगा। अब तो तुम ये पहचान चुके होगे कि ये जो साइन होता है ये नॉट के लिए यूज़ होता है, और ये जो डॉट होता है ये AND के लिए होता है, और ये जो प्लस होता है ये OR के लिए होता है। तो अब हमारे पास यहाँ पर कुछ Basic Postulates आ जाते हैं, यानी रूल्स आ जाते हैं Boolean Logic के लिए। क्या?
अगर x जो है वो ज़ीरो नहीं है तो x one होगा। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि किसी भी वेरिएबल के दो वैल्यूज हो सकते हैं, ज़ीरो या वन, तो सिंपल है, x अगर ज़ीरो नहीं है तो x one होगा, x one नहीं है तो x zero होगा। ये पहला पोस्टुलेट था। अब आता है दूसरा पोस्टुलेट जो कि और रिलेशंस के लिए है। ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो होगा, ज़ीरो प्लस वन वन होगा, वन प्लस ज़ीरो वन होगा, वन प्लस वन वन होगा। उसी तरह से तीसरा पोस्टुलेट AND रिलेशंस के लिए यानी लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन के लिए ज़ीरो इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, ज़ीरो इंटू वन ज़ीरो हो जाएगा, वन इंटू ज़ीरो ज़ीरो हो जाएगा, वन इंटू वन वन आ जाएगा। अब कॉम्प्लीमेंट रूल्स के लिए आता है चौथा पोस्टुलेट, तो क्या ये ज़ीरो का कॉम्प्लीमेंट वन हो जाएगा, वन का कॉम्प्लीमेंट ज़ीरो हो जाएगा। अब हमारे पास आता है Principle of Duality. तो इसका हम कब यूज़ कर सकते हैं? अगर हमारे पास कोई एक बूलियन रिलेशन दिया हो, कोई भी एक एक्सप्रेशन हमारे पास दिया हो, तो उससे हम एक अलग एक्सप्रेशन बना सकते हैं, ठीक है। भले उनका आंसर सेम रहेगा लेकिन हम एक अलग ही रिलेशन बना सकते हैं। जैसा कि मैं तुम्हें बोल दूं कि मेरे पास फाइव प्लस थ्री क्या आ रहा है, एट आ रहा है, सेवन प्लस वन ये भी क्या आ रहा है, एट आ रहा है। तो तुम यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ये दोनों अलग अलग एक्सप्रेशन है, ठीक है, लेकिन आंसर क्या आ रहा है, एट आ रहा है, दोनों की वैल्यू सेम है। ठीक उसी तरह से ये भी है Principle of Duality. यहाँ पर तुम देख सकते हो कि मैंने कुछ किया नहीं है, मैं यहाँ पर खुद से सोच के लेके आ रहा हूँ कि फाइव प्लस थ्री एट आ रहा है, और ठीक उसी तरह से हमारे पास एक और एक्सप्रेशन है जो कि ये सेवन प्लस वन ये भी एट आ रहा है। तो हमारे पास एक प्रिंसिपल यहाँ पर दिया हुआ है किसी भी एक्सप्रेशन को चेंज करने के लिए, भले उनकी वैल्यूज सेम रहेगी। इसके कुछ बेसिक रूल्स हैं, वो क्या होते हैं, क्या करना है तुम्हें, यहाँ पर तुम्हें जहाँ भी प्लस साइन दिखे उसे तुम्हें मल्टीप्लाई वाले साइन के साथ रिप्लेस कर देना है। फिर तुम्हें जहाँ भी मल्टीप्लाई वाला साइन दिखे उसे तुम प्लस वाले साइन से चेंज कर दो। फिर अगर तुम्हें यहाँ पर कहीं जीरो दिख जाए या फिर वन दिख जाए तो उनका कॉम्प्लीमेंट कर दो, मतलब जीरो दिखे तो उन्हें वन कर दो, वन दिखे तो उसे जीरो कर दो। ये कुछ बेसिक रूल्स थे। और अब हम किसी एक्सप्रेशन से कुछ और डिराइव करके लेके आ रहे हैं Principle of Duality का यूज़ करके, तो हम उसे कहते हैं डुअल ऑफ ओरिजिनल एक्सप्रेशन, ठीक है। तो तुम यहाँ पर देख सकते हो एक एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ए प्लस ए एपोस्ट्रॉफी लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट को हम बार भी कभी लिखते हैं और कभी कभी हम इसे एपोस्ट्रॉफी भी लिख देते हैं। तो A plus A complement B plus B complement, ठीक है, ये एक्सप्रेशन हमारे पास लिखा हुआ है। इसका हमें क्या निकालना है, डुअल निकालना है। तो Principle of Duality हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो क्या करेंगे हम यहाँ पर, जहाँ जहाँ प्लस लिखा हुआ है सबसे पहले हम उसे चेंज करके मल्टीप्लाई कर देंगे, और जहाँ मल्टीप्लाई हो रहा है वो उसे हम चेंज करके प्लस कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर ये तुम्हें दिख रहा है, बस खत्म हो गया। यहाँ पर कहीं जीरो और वन तो दिख नहीं रहा है जो हम उसका कॉम्प्लीमेंट करें, तो बस ये इस एक्सप्रेशन का ये हमारे पास डुअल निकल के आ जाता है। अब हमारे पास यहाँ पर कुछ Properties आते हैं। सबसे पहला प्रॉपर्टी ऑफ जीरो AND वन, क्या होता है इसमें, जीरो प्लस एक्स हमारे पास एक्स आएगा, वन प्लस एक्स हमारे पास वन निकल के आएगा, जीरो इंटू एक्स हमारे पास जीरो निकल के आएगा, वन इंटू एक्स हमारे पास एक्स निकल के आएगा। सिंपल है, ये मैंने अभी तुम्हें बताया था। और इन चीज़ों को अगर हम Truth Table बनाकर देखें तो हमारे पास ये जो दूसरा वाला है ये हमारे पास टॉटोलॉजी निकल के आएगा, और ये जो तीसरा वाला है ये हमारे पास फैलेसी निकल के आएगा। दूसरा हमारे पास है इंडेम्पोटेंस लॉ, ठीक है। तो इसमें पहला आता है x plus x gives x, ठीक है।
तो इससे तुम प्रूफ भी कर सकते हो। ठीक उसी तरह से x dot x equals x भी है, इसका भी तुम Truth Table बना सकते हो। फिर हमारे पास आता है इनवॉल्यूशन, जिसे कि हम डबल इन्वर्जन लॉ भी कहते हैं। इसमें क्या है कि मान लेते हैं हमारे मेरे पास एक वेरिएबल है x और इसका हम डबल कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, ठीक है, यानी x के कॉम्प्लीमेंट का भी कॉम्प्लीमेंट, तो ये हमारे पास वापस x निकल के आता है, ठीक है। यानी कॉम्प्लीमेंट जो है वो इवन नंबर्स का होना चाहिए, यानी या तो दो कॉम्प्लीमेंट हो, या तो चार कॉम्प्लीमेंट हो, या तो छः कॉम्प्लीमेंट हो, इस तरह के कॉम्प्लीमेंट्स हो तो हमारे पास वापस x निकल के आएगा। लेकिन अगर हमारे पास ऑड नंबर्स में कॉम्प्लीमेंट्स हो, यानी अगर एक कॉम्प्लीमेंट हो या फिर तीन कॉम्प्लीमेंट हो या फिर पांच कॉम्प्लीमेंट हो, इस केस में क्या होगा कि हमारे पास जो रिजल्ट बन के आएगा वो x complement बन के आएगा, ठीक है। चौथा हमारे पास आता है कॉम्प्लीमेंट्री लॉ, ठीक है। पहला इसमें क्या है, x plus x complement gives one, जिसे हम जिसका हम Truth Table बनाए तो हमारे पास टॉटोलॉजी आएगा। फिर आता है x into x complement, ये हमें जीरो देता है। ये सारी चीज़ें तुम अच्छे से जानते होगे अब तक। और फिर आता है हमारे पास कॉम्यूटेटिव लॉ। इसमें क्या होता है, x plus Y को हम y plus x भी लिख सकते हैं। फिर आता है x dot y, इसे हम y dot x भी लिख सकते हैं, उसमें हमारे एक्सप्रेशन में कोई चेंज नहीं आएगा। अब आता है हमारे पास एसोसिएटिव लॉ, ठीक है। इसमें क्या होता है, यहाँ पर तुम देख सकते हो ब्रैकेट्स का इंटरचेंज हो सकता है। पहला क्या है, x plus y plus z है और y z जो है वो ब्रैकेट के अंदर है, फिर ब्रैकेट के अंदर x plus Y फिर प्लस z है, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ब्रैकेट का हमने यहाँ पर चेंज करके रखा हुआ है, कोई चेंज नहीं आ रहा है यहाँ पर। ठीक उसी तरह से लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन के ऊपर भी है, x into bracket के अंदर y z equals x y into z, ठीक है। तो यहाँ पर तुम देख सकते हो ब्रैकेट्स का भी इंटरचेंज है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली यहाँ पर। फिर हमारे पास आता है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। इसे क्या है, तुम्हें ध्यान से देखना है, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इस पर तुम ध्यान दो। पहला हमारे पास निकल के आता है x into y plus z, ठीक है। तो ये तो सिंपल है, यहाँ पर तुम मैथ्स में जिस तरह से करते हो उसी तरह से करोगे, x इंटू वाई हो जाएगा प्लस x इंटू जेड हो जाएगा। अब यहाँ पर दूसरा हमारे पास जो है, इसे तुम ध्यान दो, क्या होता है यहाँ पर, इसे हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो इसे हम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं x के साथ एक एक बार करके, यानी x प्लस वाई हो जा रहा है, उसके बाद फिर x प्लस जेड हो जा रहा है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट था, इसे तुम्हें ध्यान देना है, आगे ये काम आने वाला है। यहाँ पर तुम एक और चीज़ देख सकते हो कि ये जो पहला एक्सप्रेशन हमारे पास है, ठीक है, ऊपर में जो एक्सप्रेशन हमारे पास दिया हुआ है ए नंबर में, इसका अगर हम डुअल निकालें तो हमारे पास ये जो बी नंबर का है ये आ जाएगा, ठीक है। तुम एक बार ट्राई करके देखो तो ये आ जाएगा। अब यहाँ पर मेरे पास जो दूसरा वाला है इसका एक एल्जेब्रिक प्रूफ भी है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर मैं आर एच एस ले लेता हूँ, x plus y into x plus z, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिंपल मैथ्स का यूज़ करेंगे, क्या करेंगे यहाँ पर, ये हो जाएगा हमारे पास x into x plus x into z plus y into x plus y into z, ठीक है। फिर जैसा कि तुम जानते हो इंडेम्पोटेंस लॉ से कि किसी भी वेरिएबल का उसी के साथ मल्टीपल करेंगे तो हमारे पास वही वेरिएबल आ जाएगा। तो उसी तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है x इंटू एक्स, तो इसे हम लिख सकते हैं x plus
X Z plus Y X plus Y Z, ठीक है। अब यहाँ पर x प्लस एक्स जेड है तो इसमें से हम कॉमन ले सकते हैं x को, तो x मैंने यहाँ पर बाहर निकाला, वन प्लस जेड निकल के आ गया, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास प्लस y यहाँ पर हमारे पास आ रहा है, फिर बाकी अंदर क्या बचा, x प्लस जेड। तो अब यहाँ पर तुम देख सकते हो क्योंकि किसी भी वेरिएबल में अगर हम वन को ऐड करेंगे तो हमारे पास वन निकल के आता है, ठीक है। तो यहाँ पर वन प्लस जेड है तो ये भी हमारे पास वन निकल के आएगा, तो x इंटू वन क्या हो जाएगा हमारे पास, x हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये x आ गया हमारे पास, फिर प्लस बाकी की वही चीज़ें हैं, y into x plus z, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम इस ब्रैकेट को खोलेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, x plus y x plus y z, ठीक है। ये चीज़ हमारे पास आ गई है। फिर अब यहाँ से भी हम x को कॉमन ले सकते हैं, अगर हम यहाँ पर x को कॉमन ले तो हमारे पास आएगा one plus y plus y z, ठीक है। ये चीज़ हमारे पास आ गया। अब तुम जानते हो कि वन प्लस वाई ये भी हमारे पास वन निकल के आने वाला है, तो x इंटू वन हो जाएगा, तो x इंटू वन यानी x प्लस वाई जेड, ठीक है। तो ये रहा हमारा एल एच एस, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आर एच एस लेके सॉल्व किया था, हमारे पास आ गया एल एच एस, तो L H S equal to R H S हो गया। तो सिंपल हमारा ये जो दूसरा वाला डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है ये हमारा एल्जेब्रिक प्रूफ से सॉल्व हो गया है। अब हमारे पास एक और लॉ आता है, क्या है वो, एड्सॉर्प्शन लॉ। इसमें क्या होता है कि अगर कुछ इस तरह का एक्सप्रेशन तुम्हें दिखे x प्लस एक्स वाई, तो इसमें हमेशा आंसर जो है वो x आएगा। ये तुम्हें रट लेना है, ये तुम Truth Table बनाकर भी वेरीफाई कर सकते हो। इसे अगर मैं एल्जेब्रिकली सॉल्व करूँ तो तुम यहाँ पर देख सकते हो x प्लस एक्स वाई है, ठीक है, एल एच एस ये लिखा हुआ है। x में अगर मैं कॉमन ले लूँ तो x बाहर आ गया, वन प्लस वाई अंदर बचा, फिर वन प्लस वाई हमारे पास वन निकल के आने वाला है, तो x इंटू वन तो हमारे पास वापस x बन के आ गया। तो इस तरह से मैं प्रूफ कर सकता हूँ। दूसरा हमारे पास है एड्सॉर्प्शन लॉ में ही x into x plus y gives x, ठीक है। तो यहाँ पर तुम इसे प्रूफ Principle of Duality से भी कर सकते हो, मतलब पहले वाले का अगर तुम डुअल निकालो तो तुम्हारे पास ये निकल के आ जाएगा, ठीक है। और फिर तुम इसे Truth Table से भी प्रूफ कर सकते हो, इसका अगर तुम Truth Table बनाओ तो भी तुम प्रूफ इसे प्रूफ कर पाओगे। और फिर मेरे पास आता है एल्जेब्रिक प्रूफ, तो एल्जेब्रिक प्रूफ मैं तुम्हें अभी करके बता देता हूँ। तो कैसे करेंगे, यहाँ पर मैं एल एच एस ले लेता हूँ, x into x plus y आ गया, फिर इसे अगर हम ब्रैकेट खोले तो x इंटू एक्स आ गया प्लस एक्स वाई आ गया, फिर x into x idempotence law से तुम समझ गए होगे, यहाँ पर ये x आ जाएगा, फिर प्लस एक्स वाई हो जाएगा। फिर यहाँ पर अगर हम x को कॉमन लेंगे तो वन प्लस वाई हमारे पास आ जाएगा, और वन प्लस वाई हमारे पास क्या निकल के आने वाला है, वन निकल के आने वाला है, तो x इंटू वन हमारे पास x आ जाएगा। तो ये भी हमारा एल्जेब्रिकली प्रूफ हो गया है। अब हमारे पास एक और लॉ आता है जिसे हम थर्ड डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ भी कहते हैं। क्या है इसमें, ये एक्सप्रेशन तुम देख सकते हो हमारे पास है x plus x complement y gives x plus y, ठीक है। इसे मैं मुझे प्रूफ करना है तो इसे तुम कैसे प्रूफ करोगे, Truth Table से भी प्रूफ कर सकते हो, और एल्जेब्रिक प्रूफ मैं तुम्हें करके बताता हूँ। एल एच एस क्या दिया हुआ है यहाँ पर, x plus x complement y, ठीक है। तो यहाँ पर मैं x को x इंटू वन भी लिख सकता हूँ, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया x into one plus x complement y। फिर x को मैं अगर बाहर निकालूँ तो मेरे पास क्या आता है, क्योंकि यहाँ पर वन है तो मैं वन को यहाँ पर वन प्लस वाई भी लिख सकता हूँ,
और x के अंदर मैं वन प्लस वाई लिख देता हूँ, क्योंकि इसका मुझे पता है आंसर वन ही आने वाला है, तो इसे मैं वन प्लस वाई लिख देता हूँ। फिर x कॉम्प्लीमेंट वाई हो जाएगा। फिर अगर हम इस ब्रैकेट को खोलें तो यहाँ पर हम लिखेंगे x प्लस एक्स वाई, ठीक है। तुम यहाँ पर देख सकते हो कि मुझे एक्स वाई लेकर आना था, इसलिए मैंने यहाँ पर इतना झोल किया। तो यहाँ पर मेरे पास आ गया x plus x y plus x complement y, ये हमारे पास बचा हुआ था, ये भी आ गया। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर से y को कॉमन लूंगा, यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा x plus y into x plus x complement, और x प्लस एक्स कॉम्प्लीमेंट है तो इसका आंसर मुझे पता है कि वन आने वाला है, तो y इंटू वन जो है वो y वापस आने वाला है, तो x प्लस वाई इसका आंसर आ जाएगा। तुम देख सकते हो L H S equal to R H S आ गया, तो ये प्रूफ हो गया। अब यहाँ पर एक समरी मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, ये पूरी की पूरी समरी तुम देख सकते हो। यहाँ पर तुम्हें अभी तक के सारे लॉज दिख जाएंगे। अब हमारे पास एक और चीज़ आता है जो कि है Demorgan's Theorem, ठीक है। अब जैसा कि हम जानते हैं कि x प्लस एक्स कॉम्प्लीमेंट हमारे पास वन निकल के आता है और x इंटू एक्स कॉम्प्लीमेंट ये हमारे पास जीरो निकल के आता है, ठीक है। तो ये चीज़ हम जानते हैं, इसे तुम्हें अभी याद रखना है। तो अब हम एज्यूम करके चलते हैं कोई p है हमारे पास, ठीक है। हम हमारे पास एक वेरिएबल है p। अब p में मैंने स्टोर करके रखा हुआ है क्या, x प्लस वाई, ठीक है, p equal to x plus y, ये मैं मान के चल रहा हूँ। तो क्योंकि मेरे पास p एक वेरिएबल है, तो यहाँ पर मैं बेसिक पोस्टुलेट से तो ये तो बोल ही सकता हूँ ना कि p प्लस p कॉम्प्लीमेंट जो है ये हमारे पास वन निकल के आएगा और p इंटू पी कॉम्प्लीमेंट जो है ये हमारे पास जीरो निकल के आएगा। ये मैं बोल ही सकता हूँ क्योंकि मैंने अभी भी तुम्हें बताया था कि अगर किसी भी वेरिएबल को हम उसके कॉम्प्लीमेंट से ऐड करें तो हमारे पास वन निकल के आता है और किसी भी वेरिएबल को हम उसके कॉम्प्लीमेंट के साथ मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास जीरो निकल के आता है। तो उसी तरह से मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि p प्लस पी कॉम्प्लीमेंट हमारे पास वन निकल के आ जाएगा और p इंटू पी कॉम्प्लीमेंट हमारे पास जीरो निकल के आ जाएगा। तो p मैंने किसे माना था, x प्लस वाई को, तो p कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, x प्लस वाई का होल कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, ठीक है। और इसे मैं डीमॉर्गनाइज करके क्या लिख रहा हूं, x complement into y complement. तो ये था मेरे पास p कॉम्प्लीमेंट। अब मैं यहाँ पर बोल सकता हूँ कि अगर मैं p प्लस पी कॉम्प्लीमेंट करूं, यहाँ पर तुम देख सकते हो p क्या था, x प्लस वाई, और p complement x complement into y complement, तो मैं p प्लस पी कॉम्प्लीमेंट कर रहा हूं तो मेरे पास क्या आना चाहिए, वन आना चाहिए बेसिक पोस्टुलेट के हिसाब से। उसी तरह से मैं यहाँ पर p इंटू पी कॉम्प्लीमेंट करूं, यानी कि x plus x into p complement क्या था, x complement into y complement, ठीक है। तो ये चीज अगर मैं करूं तो यहाँ पर मेरे पास जीरो आना चाहिए। और अगर डी मॉर्गन थ्योरम सही है तो इसका आंसर मेरे पास वन आना चाहिए। क्यों? क्योंकि मैंने अभी अभी तुम्हें बताया था कॉम्प्लीमेंटेशन लॉ से क्या होता है, p प्लस पी कॉम्प्लीमेंट हमारे पास वन आएगा और p इंटू पी कॉम्प्लीमेंट हमारे पास जीरो आएगा। ये आएगा कॉम्प्लीमेंटेशन लॉ से, क्योंकि हम किसी भी वेरिएबल का उसके कॉम्प्लीमेंट के साथ प्लस करेंगे तो वन आएगा और मल्टीपल करेंगे तो हमारे पास जीरो आएगा, ठीक है। ये कॉम्प्लीमेंटेशन लॉ था सिंपल, याद होगा तुम्हें।
तो यहाँ पर मैंने वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, तो x प्लस वाई यानी p plus x complement into y complement यानी p complement, ये हमारे पास वन निकल के आना चाहिए अगर डी मॉर्गन थ्योरम जो है वो सही है तो। ठीक है, ये तो लॉजिकल एडिशन का था, और क्या होना चाहिए, और मल्टीप्लिकेशन के लिए भी ये सोच होना चाहिए, यानी कि x प्लस वाई यानी p into x complement into y complement यानी p complement जो है हमेशा ये निकल के जीरो ही आना चाहिए। ठीक है, ये चीज़, ये दोनों कंडीशंस फुलफिल होने चाहिए अगर डी मॉर्गन थ्योरम जो है वो सही है तो। यहाँ पर मैं डी मॉर्गन के थ्योरम को प्रूव कर रहा हूँ कि वो सही है, कुछ चीज़ों को पहले से ही मान के। अगर मैंने कुछ चीज़ों को पहले मान के रखा हुआ है और अगर ये चीज़ें फुलफिल होती हैं तो फिर मेरा जो डी मॉर्गन थ्योरम है वो सही हो जाएगा। ठीक है, यानी वो मैंने प्रूव कर दिया, वो सही हो गया। तो यहाँ पर मेरे पास दो पार्ट निकल के आते हैं, मुझे एक एक करके दोनों को प्रूव करना है। ठीक है, तो पहले वाले को करते हैं। पहला वाला क्या है, x plus y plus x complement into y complement, इसका आंसर हमेशा वन आना चाहिए, तो मैंने इक्वल टू वन लिख दिया, तो इसे मुझे प्रूव करना है। तो एल एच एस हमारे पास मैंने यहाँ पर लिख दिया। यहाँ पर मैं सेकंड डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का यूज करने वाला हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा इसे x plus y plus x complement. ठीक है, यहाँ पर मैंने एक x को अंदर ले लिया इंटू उसी तरह से x plus y plus y complement. ठीक है, यहाँ पर तुम ध्यान देना, सेकंड डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को रिकॉल करो एक बार। फिर हम क्या यहाँ पर करेंगे, यहाँ पर मैं ब्रैकेट्स को हटा सकता हूँ, तो यहाँ पर मेरे पास आ जाएगा x प्लस एक्स कॉम्प्लीमेंट, यहाँ पर मैंने बस x कॉम्प्लीमेंट और y को इधर उधर शिफ्ट कर दिया, तो यहाँ पर मेरे पास आ रहा है x plus x complement plus y, उसी तरह से यहाँ पर आ रहा है x plus y plus y complement. अब तुम जानते हो कि किसी भी वेरिएबल को उसी के कॉम्प्लीमेंट के साथ ऐड करेंगे तो वन आ जाएगा, तो यहाँ पर मेरे पास वन प्लस वाई निकल के आएगा, उसी तरह से यहाँ पर x प्लस वन निकल के आ जाएगा, और वन प्लस वाई हमेशा वन आता है, वन प्लस एक्स हमेशा वन आता है, तो ये हमारे पास वन इंटू वन हो जाएगा, तो इसका आंसर वन हो जाएगा। यानी पहला पार्ट मैंने प्रूव कर दिया। अब हमारे पास आता है सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में क्या है, सेकंड पार्ट में हमारे पास है x plus y into x complement into y complement, ये हमेशा हमारे पास निकल के जीरो आना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने इसका एल एच एस लिख लिया। ठीक है, तो यहाँ पर हम इसके ब्रैकेट्स को खोलेंगे, x complement into x into y आ जाएगा, plus x complement into y complement into y आ जाएगा। ये पहला ही डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है। फिर यहाँ पर किसी भी वेरिएबल का उसके साथ, उसके कॉम्प्लीमेंट के साथ अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास जीरो निकल के आएगा, ये तुम्हें पता है, तो ये जीरो इंटू वाई कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा, फिर प्लस यहाँ पर भी जीरो इंटू एक्स कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। ठीक उसी तरह से यहाँ पर ये भी जीरो हो जाएगा, प्लस जीरो हो जाएगा, फिर जीरो प्लस जीरो हमारे पास जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो ये भी हमारे पास जीरो आ गया, यानी L H S equal to R H S proof हो गया, यानी मैंने सेकंड पार्ट भी प्रूफ कर दिया। और क्योंकि मैंने फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट को प्रूफ कर दिया तो मेरे पास ये जो डी मॉर्गन लॉ है ये भी प्रूफ हो गया।
अब यहाँ पर मेरे पास डी मॉर्गन का सेकंड थ्योरम भी है ये। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं एक P ले लेता हूँ, ठीक है, और P में मैं स्टोर कर देता हूँ x इंटू वाई, ठीक है। और x इंटू वाई अगर मेरे पास P में आ गया तो P का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, P का मेरे पास कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा x complement plus y complement, यही हो जाएगा। तो अगर ऐसा है तब मेरे पास क्या होना चाहिए, क्योंकि P प्लस P कॉम्प्लीमेंट हमारे पास वन आना चाहिए बेसिक पोस्टुलेट से, ठीक है। तब मेरे पास क्या आना चाहिए, तो मैं यहाँ पर P लिखूंगा। P क्या था, x into y plus P complement. तो P कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा यहाँ से, अगर मैं डी मॉर्गन का ही थ्योरम यूज करूँ तो मेरे पास क्या होना चाहिए, x complement plus y complement होना चाहिए। तो इसका आंसर हमारे पास वन निकल के ही आना चाहिए, ठीक है। और उसी तरह से p इंटू पी कॉम्प्लीमेंट करें तो हमारे पास जीरो आना चाहिए। तो p क्या था यहाँ पर, x इंटू वाई, ठीक है, इंटू पी कॉम्प्लीमेंट यानी x complement plus y complement equals to zero. तो ये चीज़ें मुझे कौन बता रहा है, ये चीज़ें मुझे सेकंड थ्योरम ही बता रहा है। तो यहाँ पर मेरे पास दो रिजल्ट निकल के आते हैं, ठीक है। और इन दो रिजल्ट को अगर मैं प्रूव कर दूं तो मेरे पास ये जो सेकंड थ्योरम है डी मॉर्गन का, ये भी प्रूफ हो जाएगा। तो इसे प्रूव करते हैं। पहला पार्ट मेरे पास क्या है, पहला पार्ट ये जो मेरे पास एल एच एस मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, यहाँ पर ये एल एच एस मैंने लिख लिया। तो यहाँ पर अगर मैं इस ब्रैकेट वाले चीज़ को अगर लेफ्ट साइड में से शिफ्ट कर दूँ तो मेरे पास क्या निकल के आएगा, x complement plus y complement plus x into y, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर सेकंड डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का यूज़ करूँ तो मेरे पास क्या निकल के आएगा, x complement plus y complement plus x into x complement plus y complement into y, ठीक है। अब x प्लस x कॉम्प्लीमेंट यहाँ पर लिखा हुआ तो इसका मतलब ये वन निकल के आने वाला है, तो यहाँ पर ये बन के आएगा one plus y complement into x complement plus y, ठीक है। और क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है वन प्लस वाई कॉम्प्लीमेंट तो ये वन निकल के आने वाला है, तो यहाँ पर मेरे पास निकल के आएगा वन प्लस वाई कॉम्प्लीमेंट, और ठीक उसी तरह से यहाँ पर मेरे पास क्या निकल के आएगा, यहाँ निकल के आएगा एक्स कॉम्प्लीमेंट प्लस वन, और क्योंकि वन प्लस एनीथिंग वन निकल के आएगा तो वन इंटू वन हो जाएगा ये, और यहाँ पर भी वन निकल के आएगा हमारे पास। तो इस तरह से आर एच एस मेरे पास यहाँ पर वन निकल के आ गया, यानी कि यहाँ पर मैंने पहला पार्ट प्रूव कर दिया है। अब मेरे पास आता है सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में मेरे पास क्या था, यहाँ पर मैंने एल एच एस लिख लिया, x y into x complement plus y complement gives zero. तो यहाँ पर मैं एल एच एस लिख लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं अगर ब्रैकेट खोलने जाऊँ तो यहाँ पर मेरे पास आएगा x y into x complement plus x y into y complement. तो एक्स इंटू एक्स कॉम्प्लीमेंट तो ये जीरो बन जाएगा, तो zero into y plus zero into x बन जाएगा ये, और जीरो इंटू एनीथिंग हमारे पास जीरो बन के आएगा, तो जीरो प्लस जीरो ये भी जीरो निकल के आएगा। तो ये सेकंड पार्ट भी मैंने प्रूव कर दिया। तो ये जो डी मॉर्गन का सेकंड थ्योरम था इसका भी पहला पार्ट और सेकंड पार्ट मैंने प्रूव कर दिया। तो इस तरह से मैंने डी मॉर्गन का जो सेकंड थ्योरम है वो मैंने प्रूव कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास दो थ्योरम आ जाते हैं डी मॉर्गन के। तो इसे तुम्हें अगर याद रखना है तो मैं यहाँ पर शॉर्टकट एक ट्रिक बताता हूँ तुम्हें। तो वो ट्रिक क्या है, break the line and change the sign. यहाँ पर तुम देख सकते हो, अगर मैं यहाँ पर x प्लस वाई का होल कॉम्प्लीमेंट है, इसका अगर डीमॉर्गनाइजेशन करूँ
तो मेरे पास क्या आएगा, पहले मैं ब्रेक द लाइन करूंगा, यानी एक्स कॉम्प्लीमेंट और वाई कॉम्प्लीमेंट अलग अलग निकल के आ जाएगा और चेंज द साइन यानी प्लस का यहाँ पर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये मेरे पास डीमॉर्गनाइजेशन आ जाएगा। सिमिलरली दूसरे वाले का यहाँ पर मेरे पास क्या लिखा हुआ है, एक्स इंटू वाई कॉम्प्लीमेंट। तो इसका मैं अगर डीमॉर्गनाइजेशन करूँ तो क्या आ जाएगा, सबसे पहले ब्रेक द लाइन, तो एक्स कॉम्प्लीमेंट और वाई कॉम्प्लीमेंट अलग हो जाएंगे और क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लाई है तो यहाँ पर इसे हम प्लस कर देंगे, ठीक है। तो ये एक बेसिक सा रूल था, इसे हम किसी भी एक्सप्रेशन का डीमॉर्गनाइजेशन कर सकते हैं। यहाँ हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर तुम्हें बोला गया है कि तुम इस एक्सप्रेशन का डीमॉर्गनाइजेशन करो, तो हम कैसे करेंगे। सबसे पहले क्या आता है, ब्रेक द लाइन, ठीक है। तो एक्सप्रेशन क्या है हमारे पास, A B complement plus A complement plus A into B, ठीक है, और इसका होल कॉम्प्लीमेंट। तो सबसे पहले मैं क्या करने वाला हूँ, ब्रेक द लाइन, ठीक है, और चेंज द साइन. तो यहाँ पर मैंने लाइंस को ब्रेक कर लिया है और जहां जहां पर प्लस था उसे मैंने यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया है। और अब तुम देख सकते हो यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट कहीं कहीं दो बार है, ठीक है। तो जहां जहां दो बार कॉम्प्लीमेंट है तो तुम्हें पता है, मैंने अभी तुम्हें बताया था कि जहां पर इवन नंबर ऑफ कॉम्प्लीमेंट होगा वहां पर हम कॉम्प्लीमेंट, सारे कॉम्प्लीमेंट्स को हटा सकते हैं, और जहां पर ऑड नंबर ऑफ कॉम्प्लीमेंट्स होगा वहां पर हम सिर्फ एक कॉम्प्लीमेंट का साइन डाल सकते हैं। तो यहाँ से ये बन के आ जाएगा A B into A into A B का कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पर हमारे पास दो चीज़ें हैं, तो अगर किसी भी वेरिएबल का उसके कॉम्प्लीमेंट के साथ मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास जीरो निकल के आता है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या बन के आ जाएगा, जीरो इंटू ए और जीरो इंटू एनीथिंग जो हमारे पास जीरो आ जाएगा। तो ये मेरे पास जीरो आ गया। तो इस तरह से मैंने इसका डीमॉर्गनाइजेशन तो किया ही, साथ में मैंने इसका आंसर भी निकाल लिया, ठीक है। डीमॉर्गनाइजेशन तुम्हें पता है, बस इतना करना है तुम्हें, break the line and change the sign, इतना तक डीमॉर्गनाइजेशन हो गया। अब हमारे पास क्वेश्चंस कुछ इस तरह से आएंगे कि तुम्हें इस एक्सप्रेशन का कॉम्प्लीमेंट निकालना है। एग्जाम्पल तुम यहाँ पर देख सकते हो, इसका तुम्हें कॉम्प्लीमेंट निकालना है। तो कॉम्प्लीमेंट के लिए हम एक पूरा कॉम्प्लीमेंट का एक साइन लगा देंगे ऊपर में, और क्योंकि मैं यहाँ पर तुम देख सकते हो कि मैं डीमॉर्गनाइजेशन किए बिना इसे सॉल्व नहीं कर पाऊंगा, तो मेरे को पहले क्या करना होगा, इसका डीमॉर्गनाइजेशन करना होगा। तो यहाँ पर मैं ब्रेक द लाइन करूंगा सबसे पहले और चेंज द साइन. तो यहाँ पर ये ए इंटू बी कॉम्प्लीमेंट का होल कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा, into B into C complement into D complement का होल कॉम्प्लीमेंट आ जाएगा। अब यहाँ पर तुम देख सकते हो फिर से दो चीजों के ऊपर कॉम्प्लीमेंट लगा हुआ है, तो यहाँ पर मुझे फिर से डीमॉर्गनाइजेशन करना होगा। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, A complement into B complement का कॉम्प्लीमेंट और इन दोनों को मैं प्लस कर दूंगा, ये हो जाएगा इंटू। सिमिलरली इस वाले में भी यहाँ पर मैं कर सकता हूँ, क्या हो जाएगा, B complement plus C complement का कॉम्प्लीमेंट प्लस डी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। और यहाँ पर जहां जहां दो कॉम्प्लीमेंट्स का साइन है उसे मैं हटा सकता हूँ, तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, A complement plus B into B complement plus C plus D, ये आ जाएगा मेरे पास। तो ये मैंने इस एक्सप्रेशन का कॉम्प्लीमेंट निकाल लिया। तो यहाँ पर मेरे पास एक और एग्जाम्पल है ए प्लस बी सी का कॉम्प्लीमेंट, तो इसका मुझे कॉम्प्लीमेंट निकालना है। तो एक बड़ा सा कॉम्प्लीमेंट का साइन लगाएंगे यहाँ पर, क्योंकि मुझे इसका कॉम्प्लीमेंट ही निकालना है। तो हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा A complement into B C का डबल कॉम्प्लीमेंट, और डबल कॉम्प्लीमेंट को हम हटा सकते हैं, तो हमारे पास ये बन के आ जाएगा A complement into B C. यहाँ पर मैंने इस एक्सप्रेशन का कॉम्प्लीमेंट निकाल लिया है। तो इस तरह से हम कॉम्प्लीमेंटेशन निकाल सकते हैं किसी भी एक्सप्रेशन का डीमॉर्गनाइजेशन के हेल्प से। अब यहाँ पर मैं तुम्हें एक और चीज़ याद दिला दूँ, प्रिंसिपल ऑफ ड्यूअलिटी। ये क्या था,
कि अगर हमें कोई भी एक्सप्रेशन दिया हो और हमें उसका डुअल निकालना हो तो उसमें हम क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई को प्लस में कन्वर्ट कर सकते हैं, प्लस को मल्टीप्लाई में कन्वर्ट कर देंगे और जहां हमें जीरो दिखे उसे वन में कन्वर्ट करेंगे, जहां वन दिखे उसे हम जीरो में कन्वर्ट करेंगे। ये था मेरे पास Principle of Duality. तो इस तरह से मैं किसी भी एक्सप्रेशन का डुअल निकाल सकता हूँ और जो रिजल्ट है उनका सेम ही रहेगा, ठीक है। दो स्टेप्स है उसके, क्या है, सबसे पहला क्या है कि तुम्हें उस एक्सप्रेशन का पहले डुअल निकाल के लिखना है और उसके बाद तुम्हें क्या करना है कि उसके जो भी वेरिएबल्स हैं उन्हें उनके कॉम्प्लीमेंट के साथ रिप्लेस कर देना है। जैसे कि अगर x लिखा रहेगा तो उसके जगह तुम्हें यहाँ पर x complement ही लिख देना है, ठीक है। यहाँ पर मैं तुम्हें एक एग्जांपल दे देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है a plus B into C का कॉम्प्लीमेंट प्लस d into A का कॉम्प्लीमेंट। इसका मैं डुअल निकालता हूँ, क्या आएगा, ये मेरे पास आ गया। और अब मुझे क्या करना है, अब मुझे इनके वेरिएबल्स को उनके ही कॉम्प्लीमेंट से रिप्लेस कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये काम कर देता हूँ, जहाँ पर a लिखा हुआ है उसे मैं a complement कर दूंगा, b लिखा हुआ है उसे b complement कर दूंगा, उसी तरह से यहाँ पर सारे वेरिएबल्स में कर दूंगा, ठीक है। तो मेरे पास इस एक्सप्रेशन का कॉम्प्लीमेंट ये निकल के आ जाता है, ठीक है, Principle of Duality की मदद से। अब अगर हम इसे डी मॉर्गन के लॉ के मदद से फाइंड करें तो भी हमारे पास यही सेम आएगा, ठीक है। तो अभी मैंने यहाँ पर तुम्हें बताया कि Principle of Duality की मदद से भी हम कॉम्प्लीमेंट कैसे निकाल सकते हैं किसी भी एक्सप्रेशन का। तो अब हमारे पास कुछ और लॉजिक गेट्स आते हैं, ठीक है। अभी तक तुमने क्या पढ़ा था, AND और NOT, ये तीनों लॉजिक गेट्स अभी तक तुमने पढ़ा हुआ था, ठीक है। अब यहाँ पर मेरे पास कुछ और लॉजिक गेट्स आते हैं, कौन कौन से, NOR, NAND, XOR and XNOR, ठीक है। ये चार हमारे पास लॉजिक गेट्स एक्स्ट्रा आ जाते हैं और ये जो लॉजिक गेट्स है वो उन्हीं लॉजिक गेट से डिराइव किए हुए हैं। वो कैसे है मैं तुम्हें बताऊंगा कैसे। सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं नॉर गेट के बारे में। तो इसमें जो इनपुट है हम दो या दो से ज़्यादा इनपुट दे सकते हैं और एक सिंगल आउटपुट निकल के आता है। अगर यहाँ पर अगर यहाँ पर तुम्हें सारे इनपुट जो है वो ज़ीरो दिख रहे हैं तभी तुम्हारे पास आउटपुट जो है वो वन निकल के आएगा। इसे तुम याद कर सकते हो या फिर इसे समझ भी सकते हो। कैसे समझोगे मैं तुम्हें बताऊंगा। तो मैंने अभी भी तुम्हें बताया था कि ये सारे जो गेट्स है वो सारे डिराइव्ड गेट्स है, ठीक है। तो ये जो नॉर गेट है ये भी डिराइव्ड है। ये किन से डिराइव्ड है, तो ये और और NOT इन दो गेट से डिराइव किया हुआ है, ठीक है। कैसे मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे। तो यहाँ पर तुम नाम से ही देख सकते हो, यहाँ पर नाम में क्या लिखा हुआ है, एन ओ आर, यानी एन यानी NOT और और यानी और गेट, ठीक है। तो इन दोनों गेट से ये डिराइव्ड है। तो यहाँ पर अगर मैं इसका सिंपल एक डायग्राम बनाऊँ तो यहाँ पर मैं तुम्हें पहले एक समझाने के लिए एक सिंपल डायग्राम बनाने वाला हूँ। क्या है वो, पहले मैं दो इनपुट्स लेता हूँ एक्स और वाई, ठीक है। इन्हें मैं और गेट से पास कराऊंगा और फिर इनका जो आउटपुट आएगा उसे मैं NOT gate से पास करा रहा हूँ, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पर तुम। तो इन दोनों को अगर हम कंबाइन कर दें तो यहाँ पर ये जो और गेट का जो शेप है और उसके बाद ये जो NOT gate के बाद जो सर्कल वाला शेप है, इन दोनों को अगर हम कंबाइन कर दें तो ये हमारे पास नॉर गेट बन के आता है, ठीक है। तो ये जो हमारे पास सिंबल है इसे हम कहते हैं नॉर गेट का सिंबल, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं दो इनपुट्स डालूँ तो उसका डायग्राम यहाँ पर तुम देख सकते हो, ये तीन इनपुट्स का, ये चार इनपुट्स का। इसका मैं Truth Table तुम्हें बनाकर दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं पहले दो इनपुट्स का बनाकर दिखाता हूँ एक्स वाई, ठीक है। और यहाँ पर मेरे पास जो है यहाँ पर ये रिजल्ट आएगा। तो अगर जीरो जीरो रहेगा तो हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, पहले और गेट में जाएगा, ठीक है।
तो ये जीरो प्लस जीरो यानी जीरो आ जाएगा और उसके बाद नॉट गेट, तो जीरो को इन्वर्ट करके हम यहाँ पर वन ले आएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर ये वन निकल के आ गया। ठीक उसी तरह से दूसरे केस में क्या हो रहा है कि जीरो वन है, ठीक है, तो इन दोनों को हम पहले और गेट से पास कराएंगे। तो यहाँ पर अगर हम लॉजिकल एडिशन करवाएं तो क्या आएगा मेरे पास जीरो प्लस वन, ये हमारे पास क्या निकल के आएगा वन, और उसे हम अगर नॉट गेट से पास करवाएं तो हमारे पास इन्वर्ट होकर ये जीरो आ जाएगा। तीसरे में क्या हो रहा है वन और जीरो, इसका हम लॉजिकल एडिशन कराएं यानी और गेट से पास करवाएं तो हमारे पास वन प्लस जीरो यानी वन आ जाएगा, और उसे हम नॉट गेट से पास करवाएंगे तो हमारे पास जीरो निकल के आ जाएगा। फिर चौथा केस क्या है, वन प्लस वन यानी हमारे पास यहाँ पर भी वन निकल के आ जाएगा, उसे हम नॉट गेट से पास करवाएं तो हमारे पास जीरो निकल के आएगा, ठीक है। तो तुम यहाँ पर देख सकते हो हमारे पास आउटपुट तभी वन आ रहा है जब सारे के सारे इनपुट जीरो हैं, ठीक है। तो इस तरह से तुम इसे समझ सकते हो कि किस तरह से नॉर गेट काम करता है। अब हमारे पास है NAND गेट, ठीक है। तुम यहाँ पर देख सकते हो किन गेट से बना हुआ है, ये एन यानी नॉट और उसके बाद AND, यानी कि नॉट और AND गेट से मिलाकर बना हुआ है ये। तो इसका भी जो है वो टू या फिर टू से ज़्यादा इनपुट सिग्नल्स हम यहाँ पर दे सकते हैं, और एक आउटपुट सिग्नल जो है वो यहाँ पर एक ही मिलता है। और यहाँ पर क्या होता है कि सारे इनपुट सिग्नल्स अगर वन है तो ही हमारे पास आउटपुट निकल के आता है जीरो, नहीं तो वन निकल के आएगा। इसका मैं तुम्हें डायग्राम बनाकर दिखाता हूँ। क्योंकि ये AND और नॉट गेट से डिराइव्ड है तो यहाँ पर पहले हम AND गेट का डायग्राम बनाएंगे और उसके बाद यहाँ पर नॉट गेट का डायग्राम बनाएंगे, और ठीक नॉर गेट की तरह मैं इन दोनों को कंबाइन करने वाला हूँ। तो यहाँ पर मेरे पास ये AND गेट का डी और ये जो नॉट गेट है इसका ये जो सर्कल बना हुआ है इसे मैं कंबाइन करके एक नया गेट बनाऊंगा। तो ये जो मेरा सिंबल है ये बन जाएगा NAND गेट का सिंबल, ठीक है। तुम यहाँ पर देख सकते हो मैंने यहाँ पर से दो वेरिएबल पास करवाया हुआ है और यहाँ पर एक आउटपुट निकल के आ रहा है। तो इस तरह से तो इस तरह से मैं NAND गेट का सिंबल बना सकता हूँ। यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर मैंने टू इनपुट्स का डायग्राम बना हुआ है, फिर यहाँ पर तीन इनपुट, यहाँ चार इनपुट। तो इस तरह से ये तुम कर सकते हो। यहाँ पर अगर हम इसका Truth Table देखें अब कि ये काम कैसे करता है, तो यहाँ पर तुम देख सकते हो यहाँ पर दो वेरिएबल्स हैं एक्स और वाई, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक्स और वाई की वैल्यूज लिख ली। अब मेरे पास यहाँ पर रिजल्ट क्या आएगा, तो सबसे पहले क्या करना है, मुझे AND गेट से पास करवाना है। तो जीरो इंटू जीरो क्या होता है, जीरो, और उसके बाद नॉट गेट से पास होगा यानी इसका आंसर वन आ जाएगा। दूसरे में क्या हो रहा है, जीरो इंटू वन यानी कि क्या आ जाएगा जीरो, उसे भी हम नॉट गेट से फिर पास करवाएंगे तो हमारे पास वन आ जाएगा। तीसरे में क्या हो रहा है, वन और जीरो, तो इसमें हम AND गेट से पास करवाएंगे तो हमारे पास लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन होगा, तो उसमें क्या हो जाएगा जीरो आ जाएगा, और उसे हम नॉट गेट से पास कराएंगे तो भी हमारे पास वन आ जाएगा। और फिर चौथे में क्या हो रहा है, हमारे पास दोनों में वन है, तो अगर हम यहाँ पर लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन कराएं यानी कि ऐड AND गेट से पास करवाए तो हमारे पास वन निकल के आएगा, और उसे हम नॉट गेट से पास करवाएंगे तो ही हमारे पास जीरो निकल के आएगा, ठीक है। तो तुम यहाँ पर चेक कर सकते हो यहाँ पर कि अगर सारे इनपुट जो है वो वन है तभी तुम्हारे पास जो आउटपुट है वो निकल के जीरो आएगा। तो इस तरह से NAND गेट काम करता है। ये दो वेरिएबल्स के लिए था। आगे बढ़ते हैं तो अब मेरे पास आता है XOR गेट, ठीक है। तो इसे हम एक्सक्लूसिव OR गेट भी कहते हैं। यहाँ पर क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा इनपुट सिग्नल्स होते हैं।
और आउटपुट सिग्नल जो है वो हर बार की तरह यहाँ पर भी एक ही आता है। तो इसकी एक स्पेशलिटी है, तो इसे तुम्हें रट कर रखना होगा। इसमें क्या रटना होगा तुम्हें, अगर हम वन का इनपुट ऑड नंबर टाइम्स दे रहे हैं, ठीक है, यानी कि अगर हम जितना भी वहां पर इनपुट डाल रहे हैं तो उसमें अगर ऑड टाइम्स वन गया, अगर उसमें ऑड टाइम्स वन गया तभी हमारे पास आउटपुट वन आएगा। यानी कि अगर हम या फिर उसमें एक बार वन डालें तो फिर हमारे पास आउटपुट वन आ सकता है, तीन बार वन डाले तो भी हमारे पास आउटपुट वन आ सकता है, पांच बार वन डाले तो भी हमारे पास आउटपुट वन आ सकता है। सिमिलरली अगर हम दो बार वन डालें तो हमारे पास जीरो आ जाएगा, चार बार वन डाले तो हमारे पास जीरो आ जाएगा। इस तरह से ये काम करता है, ठीक है। तो तुम्हें यहाँ पर ये चीज़ रटना है कि यहाँ पर अगर हम ऑड नंबर टाइम्स वन को इनपुट डालें तो ही हमारे पास आउटपुट वन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका डायग्राम कुछ इस तरह से, तुम यहाँ पर देख सकते हो ये इसका डायग्राम है। यहाँ पर टू इनपुट्स के लिए मैंने यहाँ पर बनाकर रखा हुआ है, ये थ्री इनपुट्स के लिए, ये फोर इनपुट्स के लिए। यहाँ पर अगर मैं इसका Truth Table बनाऊँ और मैंने यहाँ पर एक एक्स्ट्रा यहाँ पर कॉलम लगा कर रखा हुआ है जहाँ पर मैंने सिर्फ ये बताया हुआ है कि नंबर ऑफ वंस कितने बार है, इवन बार है या फिर ऑड बार है, ठीक है। तो यहाँ पर दो वेरिएबल है एक्स वाई, और यहाँ पर मैंने एक रिजल्ट के लिए रखा हुआ है कि आउटपुट क्या आएगा। तो एक्स वाई में जब यहाँ पर जीरो जीरो है तो हमारे पास यहाँ पर तुम देख सकते हो कितने बार वन है, जीरो बार, यानी कि जीरो कौन सा नंबर है, इवन, तो ये इवन यहाँ पर आ जाएगा, और क्योंकि ये जीरो टाइम्स है तो हमारे पास जीरो आ जाएगा, ठीक है। और फिर हमारे पास ऑड नंबर टाइम्स वन है तो हमारे पास वन आ जाएगा आउटपुट। फिर से हमारे पास ऑड नंबर टाइम्स वन है तो भी हमारे पास वन आ जाएगा आउटपुट। और इस बार हमारे पास इवन नंबर टाइम्स वन है तो हमारे पास क्या आना चाहिए आंसर, जीरो, ठीक है। तो उस तरह से ये काम कर रहा है। और XOR एडिशन के लिए हम स्पेशली ये सिंबल का यूज़ करते हैं। यहाँ पर तुम्हें एक सर्कल के अंदर प्लस दिख रहा होगा, ये जो एक पूरा सिंबल है इसे हम यूज़ करते हैं XOR एडिशन को दिखाने के लिए, यानी कि जीरो XOR जीरो ये हमारे पास जीरो बन के आएगा, जीरो XOR वन ये वन बन के आ जाएगा, वन XOR जीरो ये हमारे पास वन बन के आ जाएगा, वन XOR वन ये भी हमारे पास जीरो बन के आ जाएगा। तो बस मुझे यहाँ पर तुम्हें ये बताना था कि हम इस सिंबल का भी यूज करते हैं XOR को रिप्रेजेंट करने के लिए। अब हमारे पास जो लास्ट वाला गेट है वो निकल के आता है, वो क्या है, एक्स नॉर गेट, यानी एक्सक्लूसिव नॉर गेट, या फिर इसे हम इन्वर्टेड XOR गेट भी कहते हैं, ठीक है। इतने सारे नाम है इसके, तुम ध्यान से देख लो, X NOR gate, exclusive NOR gate या फिर इन्वर्टेड XOR गेट। तो अब इससे पिछला वाला जो था ये ठीक उसका उल्टा है। क्या है यहाँ पर तुम देख सकते हो, पहले तो मैं तुम्हें बता दूं कि ये एक्स नॉर गेट का कॉम्प्लीमेंट है, जो कि मैंने अभी भी तुम्हें बताया। और ये जो है वो दो या दो से ज़्यादा इनपुट्स को लेता है और सिंगल आउटपुट देता है बाकियों की ही तरह। और इसमें जो स्पेशल बात थी वो ये है कि अगर इसमें number of one even times हुआ तभी आउटपुट जो है वो वन आएगा, वरना जीरो आएगा।
तो इसका जो सिंबल है वो तुम यहाँ पर देख सकते हो, ठीक जॉर गेट की तरह, बस आगे में नॉट लगा हुआ है, ठीक है। नॉट गेट का ये जो सर्कल है वो लगा हुआ है यहाँ पर। ये टू इनपुट्स के लिए है, ये थ्री इनपुट्स के लिए है और ये चार इनपुट्स के लिए है। अब यहाँ पर मैं टेबल बना देता हूँ, इसका Truth Table बनाता हूँ दो वेरिएबल्स के लिए। यहाँ पर नंबर ऑफ वंस यहाँ पर भी मैंने लिख कर रखा हुआ है। तो जब यहाँ पर नंबर ऑफ पहले वाले में देखते हैं, यहाँ पर दोनों जीरो है, नंबर ऑफ वन कितना है इवन, यानी कि इसका आंसर वन आएगा। फिर हमारे पास नंबर ऑफ वन कितना है ऑड, तो इसका आंसर जीरो आएगा। फिर फिर हमारे पास नंबर ऑफ वन कितना है ऑड, तो हमारे पास जीरो आएगा। फिर हमारे पास नंबर ऑफ वन कितना है इवन, तो वन निकल के आ जाएगा। तो तुम्हें यहाँ पर याद कैसे रहेगा कि तुम्हें कब ऑड नंबर ऑफ वन को ध्यान में रखना है, क्योंकि यहाँ पर दो तुम्हें यहाँ पर सिमिलर लग रहे होंगे, यहाँ पर जॉर गेट और XNOR गेट। बस तुम्हें इसमें ये डिफरेंस है कि एक जगह पे वन तभी आ रहा है जब यहाँ पर ऑड नंबर ऑफ वंस है, और दूसरे जगह पे वन तभी आ रहा है जब इवन नंबर ऑफ वन है, ठीक है। तो तुम इसे याद कैसे रख सकते हो, क्योंकि तुम यहाँ पर देख सकते हो XOR, ठीक है। तो यहाँ पर तीन लेटर्स हैं, तो यहाँ पर तीन क्या होता है, ऑड नंबर होता है। तो इसमें हमें क्या चाहिए वन लाने के लिए, इसमें हमें वन लाने के लिए ऑड नंबर ऑफ वन चाहिए, ठीक है, तभी हमारे पास वन आएगा। सिमिलरली XNOR, यहाँ पर कितने लेटर्स हैं, चार लेटर्स हैं, तो चार कौन सा नंबर होता है, इवन नंबर होता है। तो इसमें हमें इवन नंबर ऑफ वन चाहिए ताकि हम वन जो है वो आउटपुट में लेके आ सकें, ठीक है। इस तरह से तुम्हें ये याद रह जाएगा। अब हमारे पास आता है Logic Circuit. जैसा कि तुम अब तक ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ते आ रहे थे, तो उससे आगे तुम बढ़कर तुम किस बारे में पढ़ने लगे, लॉजिक गेट्स के बारे में। जिस तरह से तुम लॉजिकल एक्सप्रेशंस के बारे में पढ़ते थे, तो उसी तरह से अब तुम क्या करने वाले हो, डायग्रामेटिकल फॉर्म में लॉजिक सर्किट्स के बारे में पढ़ने वाले हो, ठीक है। अब तक हम लॉजिकल ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ते आ रहे थे, तो जब हमने इसे डायग्रामेटिकली देखना शुरू किया तो हम किसे देखने लगे, तब हम देखने लगे लॉजिक गेट्स के बारे में। ठीक उसी तरह से इससे पहले हम क्या करते आ रहे थे, इससे पहले हम बुलियन एक्सप्रेशंस को देखते आ रहे थे, और जब हम इसे डायग्रामेटिकली देखेंगे तब हम यहाँ पर किस बारे में पढ़ रहे हैं, Logic Circuits के बारे में, ठीक है। तो ये होता है Logic Circuit. अब किसी भी एक्सप्रेशन को हम डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो उसे हम कह सकते हैं Logic Circuit, ठीक है। तो अब तक तुम एक्सप्रेशंस में क्या कर रहे थे, कुछ ऑपरेटर्स का यूज कर रहे थे, कुछ वेरिएबल्स का यूज कर रहे थे। ठीक उसी तरह से हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, वेरिएबल्स का यूज करने वाले हैं और ऑपरेटर्स के जगह यहाँ पर गेट्स का यूज करने वाले हैं। तो उससे हम बनाएंगे पूरा का पूरा Logic Circuit, ठीक है। तो इसके कुछ रूल्स होते हैं, पहले मैं तुम्हें स्टेप वाइज बताऊंगा कि ये कैसे बनाते हैं, उसके बाद तुम खुद से एक ही बार में बना सकते हो। पहले मैं तुम्हें स्टेप वाइज बताऊंगा, फिर तुम बिना स्टेप को फॉलो किए ही खुद से एक ही बार में बना सकते हो समझ के, ठीक है। तो पहले मैं तुम्हें इसके रूल्स बता देता हूँ क्या होता है ये। तो सबसे पहले मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, A B plus B complement C D, ठीक है। तो अभी हम इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, तुम देख सकते हो यहाँ पर सिंपल है।
इसे मुझे पहले छोटा करना होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं इसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेता हूँ, ए बी को अलग कर लेता हूँ, बी कॉम्प्लीमेंट सी डी इसको अलग कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं ए बी का एक डायग्राम अलग बनाऊंगा, फिर बी कॉम्प्लीमेंट सी डी का अलग बनाऊंगा और फिर दोनों को कंबाइन कर सकता हूँ। प्लस, यानी कि प्लस क्या था, OR गेट, यानी OR गेट की मदद से मैं कंबाइन कर देता हूँ, ठीक है। अगर तुम्हें अभी समझने में दिक्कत हो रही है तो कोई बात नहीं, समझ आ जाएगा, बस तुम स्टेप्स को फॉलो करो। उसके बाद सेकंड स्टेप क्या है, तो क्योंकि मैं हमारे एक्सप्रेशन को दो पार्ट में डिवाइड कर चुका हूँ, तो यहाँ पर मुझे डिटरमाइन करना होगा इस बार कि कौन सा गेट किस पार्ट में लगने वाला है, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पर ए बी था, ठीक है, तो ए बी में तुम देख सकते हो यहाँ पर AND गेट का यूज होगा क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है। फिर हमारे पास है बी कॉम्प्लीमेंट सी डी, तो यहाँ पर किन किन गेट्स का यूज होगा, पहले NOT गेट का यूज होगा, उसके बाद AND गेट का यूज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने गेट्स का डिटर्मिनेशन कर लिया। उसके बाद अब मैं इन गेट्स को इंप्लीमेंट करने वाला हूँ, ठीक है। ये जो सब एक्सप्रेशंस निकल के आए हैं हमारे पास, इनको मैं इंप्लीमेंट करने वाला हूँ। तो पहला पार्ट मेरे पास कौन सा था, ए बी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं AND गेट का यूज करने वाला हूँ, तो AND गेट हम यहाँ पर बना लेंगे, ए और बी को यहाँ पर से इनपुट भेजेंगे और हमारे पास क्या निकल के आएगा, ए बी, ठीक है। उसके बाद हमारे पास जो दूसरा सब एक्सप्रेशन था, इसमें तुम यहाँ पर देख सकते हो कि मल्टीप्लाई हो रहा है, ये सारी चीजें मल्टीप्लाई हो रही हैं। कौन कौन सी चीजें, बी कॉम्प्लीमेंट, सी और डी, ये तीनों चीजें मल्टीप्लाई हो रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक बड़ा सा मैं एक AND ऑपरेटर के लिए AND गेट बना लूंगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने एक AND गेट बना लिया। अब यहाँ पर मुझे तीन वेरिएबल्स को भेजना है, किनको किनको भेजना है, बी कॉम्प्लीमेंट को भेजना है, सी को भेजना है, डी को भेजना है। तो यहाँ पर से इस तरह से मैं यहाँ पर डी को भेज सकता हूँ, सी को भेज सकता हूँ। उसके बाद मेरे को भेजना है यहाँ पर बी कॉम्प्लीमेंट को, डायरेक्ट बी को नहीं, बी कॉम्प्लीमेंट को। तो पहले मैं यहाँ पर बी को लूंगा, लेकिन बी के बाद मैं यहाँ पर NOT गेट लगा दूंगा ताकि बी कॉम्प्लीमेंट आगे जाए, ठीक है। तो यहाँ पर इनपुट क्या जा रहा है, पहले बी जा रहा है, उसके बाद फिर ये NOT गेट से पास होकर बी कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा। तो अब तुम यहाँ पर देख सकते हो, तो यहाँ पर AND गेट में क्या जा रहा है, बी कॉम्प्लीमेंट, सी और डी, ठीक है, इन तीनों का मल्टीपल हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने दो सब एक्सप्रेशंस के लिए दो अलग लॉजिक गेट्स बना लिए, ठीक है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, इन दोनों को कंबाइन करने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दोनों सब एक्सप्रेशन के गेट्स को यहाँ पर लिख लेता हूँ, ठीक है। ये यहाँ पर मैंने सब सर्किट बना लिया, ठीक है। और इन दोनों को मुझे कंबाइन करना है, किससे कंबाइन करना है, अगर तुम एक्सप्रेशन देखो तो यहाँ पर तुम देख सकते हो दोनों के बीच में प्लस लगा हुआ है, यानी कि OR गेट का यूज करेंगे हम यहाँ पर। तो इनको हम इन दोनों के जो आउटपुट होंगे उनको हम OR गेट से पास करवाएंगे। तो OR गेट से जब हम इसे पास करवाएंगे तब हमारे पास जो रिजल्ट बन के आएगा वो बन के आएगा ये एक्सप्रेशन, ये पूरा का पूरा बुलियन एक्सप्रेशन जो है वो हमारे पास बन के आएगा। तो अभी मेरे पास ये जो पूरा का पूरा डायग्राम बन के आता है इसे हम कहते हैं Logic Circuit. तो तुम यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने जो डायग्राम बनाकर रखा हुआ है इसमें मैं बी का जो इनपुट है वो दो बार ले रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सिर्फ एक बार भी इनपुट ले सकता हूँ और मैं लाइन का यूज कर सकता हूँ इनको कनेक्ट करने के लिए। तो तुम दोनों में से कुछ भी ऑप्शन चूज कर सकते हो, तुम्हें जो बेटर लगे। यहाँ पर मैं तुम्हें एक और एग्जाम्पल दिखाता हूँ। इस बार मैं उतने स्टेप्स को फॉलो नहीं करने वाला हूँ, इस बार मैं डायरेक्ट लिखने वाला हूँ, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ पर एक्सप्रेशन है A B plus A C का होल कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले मेरे पास ए बी है, तो मैं यहाँ पर ए और बी जो है वो मल्टीप्लाई हो रहा है, तो इन दोनों को मैं AND गेट से पास करवाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पर आउटपुट जो हमारे पास निकल के आएगा वो ए बी निकल के आएगा।
उसी तरह से हमारे पास एक दूसरा पार्ट जो है वो क्या है, ए सी का कॉम्प्लीमेंट। तो यहाँ पर ए इंटू सी हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ए का फिर से यूज हो रहा है मेरे पास, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये जो ए का इनपुट जा रहा है यहाँ से एक और वायर कनेक्ट करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर तुम देखो क्योंकि ये बी से भी पास हो रहा है, तो ताकि यहाँ पर कंफ्यूजन ना हो कि ये ए से भी पास हो रहा है बी से भी पास हो रहा है, तो फिर यहाँ पर ये जो ए का इनपुट मैं पास करवा रहा हूँ इस जगह पे मैं बी का जो वायर है इसे थोड़ा कर्व कर दूंगा, ठीक है, ताकि लगे कि ये इससे कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर ए का जो इनपुट है वो यहाँ पर ऊपर वाले में भी ले रहा हूँ और यहाँ पर नीचे मैं AND गेट का सिंबल बनाया, उसके बाद NOT गेट का वो जो सर्कल होता है वो बना लिया। ये मेरे पास NAND गेट बन गया। तो यहाँ पर ए इंटू सी का होल कॉम्प्लीमेंट मेरे पास यहाँ पर इस तरह से बन के आ जाता है। तो इसका आउटपुट यहाँ पर आएगा और इन दोनों का प्लस हो रहा है, ठीक है, लॉजिकल एडिशन हो रहा है। तो इस इन दोनों के आउटपुट को मैं ऐड करवाऊंगा, यानी OR गेट से पास करवाऊंगा। तो यहाँ पर इस तरह से मैं OR गेट से इसे पास करवा सकता हूँ। यहाँ पर मेरे पास जो आउटपुट आएगा वही होगा A B plus A into C का होल कॉम्प्लीमेंट। तो पिछली बार मैंने तुम्हें ये बताया था कि तुम एक ही वेरिएबल का दो अलग बार इनपुट कैसे ले सकते हो, और इस बार तुम यहाँ पर ये देख रहे होगे कि मैंने एक ही वेरिएबल का एक ही बार इनपुट लिया हुआ है, उस तरह से मैंने कैसे डायग्राम बनाया हुआ है, ठीक है। तो तुम दोनों में से किसी तरह से भी बना सकते हो। तो यहाँ पर ये जो दूसरा वाला तरीका है ये ज़्यादा बेटर है, तो मैं बोलूँगा तुम्हें कि तुम इसी का यूज़ करो। तो मेरे पास यहाँ पर एक और एग्जाम्पल है, A B plus B C into B plus C, और मैं चाहूँगा कि तुम इस एक्सप्रेशन का जो Logic Circuit है वो खुद से बनाओ, और हो सके तो उस सर्किट को बनाकर अपलोड करके ड्राइव का लिंक तुम डाल सकते हो कमेंट सेक्शन में। मैं ज़रूर चेक करके बताऊंगा वो सही है या गलत। और अगर तुमने इसे बना लिया तो तुम्हें इस चैप्टर में फिर कोई दिक्कत आने वाली है नहीं, और इस तरह से ये चैप्टर जो है वो ख़त्म होता है। तो इस तरह से मैंने पूरा का पूरा चैप्टर तुम्हें समझा दिया। बहुत सारे कॉन्सेप्ट थे इसमें, मैंने जितना हो सके उतने कम टाइम में मैंने तुम्हें समझाने की कोशिश की है, और एनिमेशन में तो बहुत ज़्यादा ही मेहनत लगी है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताओ, और, और तुम्हारे एग्जाम्स के लिए ऑल द बेस्ट, क्योंकि मुझे पता है कि तुम में से ज़्यादातर लोग इस वीडियो को तभी देख रहे होगे जब तुम्हारे एग्जाम्स बहुत ज़्यादा करीब होंगे। खैर, वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि बाकी के चैप्टर्स भी आने वाले हैं इसी तरह से, और काफ़ी ईजिली तुम इन चीज़ों को समझने वाले हो। तो मिलते हैं अगले चैप्टर में।